नवश्कार SBT News में आपका स्वागते और पेश रे इस वक्त राजस्तान की बड़ी खबरे तीनों कृष्वी कानूनों के खिलाफ देश भर में 19 दिन से बवाल मचा हुआ है राजस्तान में कृष्वी कानूनों के खिलाफ विरोत प्रदर्शन लगातार जारी है और इसे घमासान और बवाल के बीच किसान संगर समीती ने फिर से केंद सरकार के खिलाफ हला बुला है संगर समीती के सयोजक हिम्मस सिंग गुर्जर ने कहा कि मोधी सरकार बड़ी कमपनियों के दबाब में कृष्वी बिल लेकर आई है सरकार किसानों से हक छीन कर बड़ी कमपनियों को फाइदा पहुँचा रही है और इन बिलो से काला बजारी बड़ेगी और किसान अपने ही जमीन पर बंदुआ मज़ूर बन जाएगा राधसान के बारा जिलो के पचास निकायों में आये परिणाम भले ही कॉंग्रेस ने भाजपा को पचाड दिया हो लेकिन निकाय परिणाम गहलो सरकार के मंत्रियों और विधायकों के लिए सुखद नहीं है पचास निकायों में आदा दर्जन मंत्रियों और दो दर्जन से जादा कॉंग्रेस विधायकों के शेत्र थे जहां किवल कृषी लाल चंदर कटारिया ही अपने विधान सबा शेत्र की जो बनेर नगर पालिका में पार्टी को पूर्ण बहुमत दिला पाए जबकि चार मं पांत्रियों और विधायकों के शेत्रों में निर्दलियों को पलडा भारी रहा है। जो किसानों को खालिस्तानी कहते हैं। हम यहां मानवता के लिए बैठी हैं। अध्यक्ष सभापती बने। लेकिन इस चुनाओं में यह परिपाटी तूटती दिख रही है। क्रिश्री कानूनों का दिल्ली के बाद अब राजसान हर्याना बोर्डर पर विरोत तेज हो रहा है। किसान अलवर जिले के श्रहजापुरा कस्बे के राजसान हर्याना बोर्डर पर जमी हुए है। शुक्रवार को किसानों के ओर से दिल्ली जैपुर हाईवे राष्ट्री राज मार्ग को जाम करनी की चितावनी दी गई थी। जिसके बाद राजसान और हर्याना पुलिस का जापता बोर्डर पर लगाया गया। हालांकि किसानों ने अबे तक हाईवे जाम नहीं किया लेकिन राजसामी पुलिस इस मार्ग से दिल्ली जा रहे वाहनों को परिवर्तित मार्गों से जाने की सलाथ दे रही है इस बार 15 दिसंबर की रात को 9 बचकर 31 मिनट पर मल मास्क प्रारम होगा यह 14 जन्वरी 2021 की सुबह 8-13 बजे तक रहेगा इस एक महिने की अवदी में भगवान सूरे अपने गुरू प्रिस्पती की सेवा में रहेंगे और इस कारण सभी मांगलिक कारे वर्जित रहेंगे पानेतों के निसार धनु मल मास्क में वैसे तो बहुत कम अच्छे संकेत मिलते हैं यह महिना नकारात्मक्ता से भरा होता है और इसकी बावजूत इस बार देश के लिए धनु सक्रांती कुछ अच्छे संकेत लेकर आई है सक्रांती की कुण्डली के सब्तम भाव में गुरु प्रेशनी के कारण भारत का प्रभुत्व पूरे विश्व में भड़ेगा और देश इस दिशा में नए आयाम सापित करेगा भारत पाक युद 1971 की जीत के उपलक्ष में सीमा सुक्षा बल की भारत पाकिसान अंतराष्टी सीमा पर बेटन रिले द्रोड रविवार आदी रात को शुरू हुई खाजुवाला शुत्र की काविरी सीमा चोकी पर रात बारा बजे बेटन लेकर दोडनाश शुरू किया डियाईजी पुषपेंज सिंग राठोर ने हारी जंडी दिका कर रिले दोड शुरू करवाई बियसेफ के जबान रात बढ़ दोड कर सुबह अनुगण शित्र की कैलास सिमा पहुँचे और यहां से सिमावर्ती गावों से होकर अनुगण स्टेरियम में समापन समारू स्तल तक जाएंगे खाजवाला से अनुगण तक बॉर्डर कितार बंदी के समानांतर 180 किलोमेटर का सफर 11 घंटे में पूरण करने का लक्षय रखा गया है रेले भरती बोर्ड द्वारा, मिलिट्रिंस और आइसोलेट केटिगरी के पदो पर भरती के लिए पहले चरण की परिक्षा का आयोजन कल 15 दिसम्बर से किया जाएगा पहले चरण में स्टेज CBT की एक की परिक्षा 18 दिसम्बर तक चलेगी और पहले चरण की परिक्षा के लिए कुल 354 केंदर बनाए गए हैं और कुल 1663 पदों के लिए एक दश्मलग 0-3 लाग उम्मीदवार परिक्षा में सम्मिलित होंगे बोर्ड M.I. भरती परिक्षा के लिए एडमिट कार्ड भी जारी कर दी हैं परिक्षा के लिए जाने से पूर उम्मीदवारों को सभी जरूरी नियमों का पालन करना अनिवारे होगा कोटा के आरके पुरम पुलिस ने कोटा विश्रुवद्याला में फरजी अंकतालिका के जरिये प्रवेश्ट लेने तथा चात्रसंग चुनाव लड़ने के दर्ज मामले में फरार चल रहे दो अन्य आरूपियों को गिरफतार किया है पुलिस की पुछताश में आरूपियों ने कबूल किया है कि 5000 रुपे में कोई भी डिग्री बनाई जा सकती है आसानी से फरजी अंकतालिका जारी कर दी जाती है पुलिस ने अब जांच का दाइरा बढ़ा दिया है आप सभी ने साल 2019 में आई आईश्मान खुराना की फिल्म ड्रीम गल तो देखी ही होगे और फिल्म में आईश्मान खुराना लड़की की आवाज में लोगों से दोस्ती करते हैं ये फिल्म भले ही आपको सच्चाई से परे लगे लेकिन छे राज्यों की पुलिस ने एक ऐसा ही गैंग अब मुसीबत बन गया है पुलिस को बा और पिनाइट के बीहडगाव के पचास ऐसे हैलो गैंग के सदस्यों की तलाश है जिन्होंने अपनी मीठी मीठी आवाज से पांच हजाद से ज़्यादा लोगों से ठगी की है ये गैंग भुले भाले लोगों को नोक्रे दिलाने और यूफ्टियों से दोस्ती कराने का जहांसा देते हैं और पैसे ठग लेते हैं माईलो जोस्टिक गुरुकुल अकादमी स्पाइस जट की माल ढुलाई शाखा स्पाइस एक्सप्रिस के 500 सदिक कर्मियों को उन टीकों के रखरकाव सबंदी ओनलाइन प्रशिक्षन दे रही है जिने कोल्ड चैन प्रणाली में रखे जाने की आवशकता है दिल्ली स्थित प्रशिक्षन अकादमी ने सौमार को जारी एक प्रेस विज्यक्ति में बताया कि वह करीब 25 प्रति भाग्यों वाले हर बैच को दो दिन के लिए प्रति दिन 4 घंटे उनले प्रशिक्षन महया करा रही है बार्णमीर श्रित्र के गुड़ा मलानी के पास में तेल गैंस की पाइपलाइन में हुए रिसाव से आग फूटी और इसको लेकर ग्रामिनों में भै हुआ तेल कंपनी ने सौरक्षा के इंतिजामों को तुरंत महया करवाते हुए इस पर 8 घंटे में काबू पा लिया खाले रिपोर्ट में कहा गया है कि पिछले साल की तुल्ला में राजय में भूजल में चौंसत प्रतिशत की रावट आई है राजयसान में भूजल के उतार चड़ाव पर नज़र रखने के लिए हर साल भूजल विबाग राजय में एक अजार स्यदी कौं का प्री और पोस्ट मानसुन अधिन करता है वर्दमान में राजयसान में 709 खोदे गए कूं और 557 पाईजो मिटर सहित राश्टर राजमार्क स्टेशनों के 1266 शेत्रों की निगरानी की जा रही है रिपोर्ट के अनुसार नवंबर 2019 से नवंबर 2020 तक के वारशिक जलस्तर में उतार चड़ाव से पता चलता है कि 34.44 प्रतिशत स्टेशनों में वर्दी देखी गई जबकि 64.45 प्रतिशत की गिरावट दर्श की गई है मूर्गी दाना और पशुचारी के लिए पूरवी राजयसान समीत राजयसान की एक दरजन मंडियों में खरीच जा रही है मालगाडी के जरीए 2500 से 3500 टन बाजरा एक बार में भेजा जा रहा है और इसके लिए कोटा मंडल में हिंडोन सिटी रेल्वी स्टेशन के लिए रेल्वी की रैक बुक के जा रही है राजयसान के लाव उत्तिरपदे से भी बाजरा दक्षिन भारत में आपूर्ती के लिए खरीदा जा रहा है राजयसान में भरतपूर, हिंडोन, सवाई, मादपूर, अलवर, दोसा, लालसो, छित्र से बाजरे की प्रमुकता से खरीद हो रही है यूपी से एटा और कास्ट गन से प्रमुकता से खरीद की जा रही है फिलाल इस बुलेटिन में इतना ही और फिर हाजिर होंगे तमाम बड़ी खबरों के साथ